आज कि इस वीडियो में बात करेंगे बिए फिप्त समस्टर के जियोगराफी यानि कि भुगोल के फस्ट पेपर के मोस्ट इमपार्टन कोईश्चिन और एंसर के बारे में आप सभी को मालूम कि बिए पंचम समस्टर यानि फिप्त समस्टर पर सब्जेट के दो पेपर यह ठीक है बी तरतिय वर्स समस्टर आपका पंच्या में सब्जेक्ट भुगोल प्रश्ण प्रत्रका नाम प्र्थम है और प्रश्ण प्रत्रका नाम है प्रदेशिक भुगोल से संबंदित होंगे चलिए आते हैं question answer श्रीज पे तो पहला प्रस्ण है आज की इस वीडियो एक उम्मीदवार सिलेक्ट किया जाता है उचके बाद फिर से बदलता है या फिर वह हो जाता है लेकिन पांची वर्षी के लिए रहता एक बार में तो उसे से संबंदित कोईश्चन है तो लिखा है कि नंबर एक पे हैं ध्यान स्टनेंगे कि पंच वर्षी योजना को सब्सक्राइब को भारत के प्रधान मंत्री पंडित जवाहलाल नहरु द्वारा प्रस्तुत किया गया था इस बात को ध्यान रखेंगे जो पंच वर्षी योजना आज चल लहीं आप सबी जानते हैं इसकी जो शुरुआ थे वह नौ जुलाई 1950 को भारती योजना आयोक का गठन किया गया था मत्तब कि इसका शुरुआत जो गठन है वो 15 मार्श को किया गया था 1950 को उसके बाद जो स्टार्टिंग हुई है वह 1951 से हुई है और नौजुलाई से इस बात को ध्यान नखेंगे काफी helpful point है अगला point है इसमें का कि 5 वर्ष के लिए नई योजना है बनाई जाती तो वही मैंने आपको बता है 5 vrsh केलिए एक उम्मद्वार या फिर को उजना चलाई जाती पिर अगर ढूसरा कोई सासनाता अधा दूसरा कोई सरकार आती है तो अपने अनुसार से प्रगत के लिए देश के और अपने जनता के विका से समाजिक न्याय गरीबी हटाना पूर रोजगार आधुन की करना आध की तरफ भी ध्यान दिया जाता है मतलब उसी पंच वर्षी योजना होते हैं जो पंच वर्षी यानि पांच साल के अंदर उसमें कुछ ऐसी बेवस्थाय की जाती जो समाज के लिए न्याय को जो भाई करना कोई रोजगार है तो उसको रोजगार की शुबदा देना तो यह सब चीजी होती है तो इसी तरह इसमें बहुत फारी लाव और विश्थाय प्रस्तु थे जो कि आपको तयार कर लेना एक्जाम के नजरिया से टॉप लेबल का कुश्चिन है चले निश कुश्चिन प पार बसे लद्दाच छेत्र को कोल्ड ठीक है डेजर्ट यानि सीतुस्कुरेगिस्तान की नाम फिजाना जाता है इस पर आपको आपको यहां पर कैप्चर कर लेना अपने दिमाग में ध्यान से सुन लिजी मिन पॉइंट जो हिमाले होता है ठीक है हिमाले आप लोग जानत सकता है तो हिमाले पर्बत को यहां पहुचने से रोग देता है तो पहले तुफान आता है तो पहले कि तकरा जाता है उसके बाज़ तकरा के अलच कुछ भागों में भाट जाता वह Pasukे पाफंद अगर डारेक्ट अगर हिमाले परबत ना हो ना यह दुनिया जो बिनाफ हो जाए ठीक इतनी तेस्ट से जब कोई तुफान आता कोई हवा चलती है ठीक है तो उनको पहले परबत और हिमाले रूख लेते मतब कि उसमें काफी हद तक मतब कि अफ़ीन अब्वेपिसर तक वह कं रही जाता है 10 15 20 वही आता है आप सभी हम तक ठीक है इस छेत्र में समसीतोस्ड समसीतोस्ड का मतलब होता है कि मतलब की एक हिसाब से गरमी हो एक हिसाब से ठेक ठंडि हो कहने का मतलब यह है कि सर्दी और गर्मी की जो मात्रा है जहां पर बराबर होती है समस्वितोस्ट का मतलब वही होता है कि जिस भी छेतर में जिस भी अस्थान पे गर्मी और सर्दी बराबर मातरा में होती है उसे हम सितोस्ण कहते है एवम सुस्क जलवाई सुस्क जलवाई का मत्तब होता है जहां पर कम वर्षा हो जहां पर बहुत कम मातरा में वर्षा हो से करीब करीब कम बताया जाता है ठीक है उसके जो मिस्डर रहता है ठीक है उसे ही बोला जाता है ठीक है और लिखा यहां पर में पॉइंट है कि भारत के कुल फीत मरुफ्थल का फटासी दसमलो चार प्रतस्त हिस्सा लदाग छितर में तथा बारा दसमलो छे प्रतस्त हिस्सा हिमाचल प्रदेश के लहौल इस्टिक अस्पीत के अंतर गताता है इस छितर का ताप्मान सर्दियों में 40 डिग्री फेल फिफ तक पहुंच जाता है ठीक है इन छेत्रों में या फिर इन छेत्रों में बहुत कम वर्षा होती है जो होती भी है ठीक है वह बर्प के रूप में होती है भारत में सबसे कम वर्षा लेह में होती है जो यह अस्थान है मतलब कि कुछ अस्थान ऐसे होते हैं जहां पर मतलब कि मतलब बारिश नहीं होती वह यहां पर वर्सा बहुत कम होती और बर्फ की रूप में ज्यादा वर्सा होती ठीक है और इन दोनों का मतलब याद रखें क्योंकि यह आपके प्रिश्चा में पहता है जिसे कोश्चन आएगे वह या समस्वितोर्षट किसे के तो आप नहीं जानेंगे समस्वितोर्षट का म अगला कुश्चन कर रहा कि प्रदेशिंग नियोजन की हो सकता किन कारणों फे हुई है तो कुछ कारण है उनको जान लीजिए पहला कारण है कि तेजगत से विकाफ करने के नाम पर मानों ने अपने अफ्थाने चीते प्रांते राष्टे तथा अंतर राष्टे अस्तरों पर इस तरह का बदलाव किया है कि वातारों में तथा हमारे प्रसिकी में संतुरन बिगड़ गया है ठीक है मतलब कि इस हिसाब से आप लोग को मालूम कि पहले क्या जलता था एक्जांपल एक ही मैं आपको एक्जांपल दूँगा पहले क्या सिस्टम था पहले आप लोग करने के लिए प्रभावी प्रदेशिक नियोजन बनाने की दिशा में ब्यापक अस्त्रम प्रश्चांपल दूसरा है कि समाजिक आर्थिक आशामनता को कम करने के लिए तथा परस्तितिकी अफंतुलन को रोकने के लिए प्रभावी प्रदेशिक नियोजन बनाने की दिशा में ब्यापक अस्तर पर कारे करना है प्रदेशिक नियोजन कहलाता है यह पिन नियोजन कहते हैं ठीक है और अलग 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 देशों की विकास की रफ्तार अलग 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 जैसे कि भारत में दूसरी रफ्तार है चा काफी हद तक भारत में सुधार आ रहा है ठीक है मतलब कि बहुत ज्यादा आ गया ठीक है यह सभी देशों समय टकर ले रहा अपना देश ठीक है तो आप लोग समझ सकते हैं कि बाई सभी देश का जो विकास है वो अस्तर अलग-अलग होता चाहे देश की बात हो चाहे आपके प्रेशनल किसी फैमली के आपके परिवार की या फिर आपके समाज की किसी के बात है आपके दोस्ती बात हो आपके बार ला लग जाया में नहुंकरी लग जांए तो आपके पास 25 तीन आपके पास तेन आपके दियान लखेंगे ठीक है ओके अगला कुश्चिन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है चुकि मैंने ऊपर बताई चुके हैं आप सभी को कि पंच वर्षी यूजना को शुरू करने का मुख देश क्या था यह आपको बताना है तो पंच वर्षी यूजना देश के विकाफ के लिए चुकि यह जिसके माद्यम से फरकार द्वारा कोई ना कोई उद्देश तैंग किया जाता है और फिर उस उद्देश पर काम किया जाता है और इन पंच वर्षी यूजना के माद्यम से देश की आर्थिक किस्तित में बहुत सुधार है मत्तब कि पहले तो एक प्लान की यह वाला योजना लांज करें इसको पूरी तरह पूरी करके लोगों को लाव परात कराएं ठीक है तो यह में उद्देश होता एक तरीके से कंडीशन कंडीशन है तभी कभी कोई काम हो पाएगा जाहें किक्सी भी छीत्र में हो ठीक है इस बात को ध्यान लखेंगे और पंच में आजाएगा ठीक है अगरा प्रश्ट नहीं जाएगा प्रश्ण में की अंदर सासित प्रदेस लद्दांग में खणिस शाधन सीमित मात्रा में उपलब दे के अपप रक सबीक पूगा घाटी में अध्याम बंदक के बिस्टाल भंडार पाया जाते हैं लेह में कारगिल दोनों में अच्छी गुणवत्तावा संग मरमर एवं सिमेंट ग्रेट का चूना पत्थर पाया जाता है। साथनों का उचित फंदोहन संभव हो सका मतलब की डिली डिली इसका डिवलप्मेंट यानी विकास हुआ ठीक है देरे देरे में तब खूज हुई और यहां पर यह प्रोडक्ट पाया गया जैसे सिमेंट है शेंग मरमर है इन सबी की जो चूना है यह सब पाया जाने लगा ठ है कोई भी आ सकता आप अप तयार कर ली कि कि समता बिद पर टिपड़ी लिखेंगे प्रदेशिक नियोजन के लिए कि आर्थिक नीत को फुनिश्चित की आदाफ अक्ता इस्पस्ट कीजिए ये टाप लेबल कोईश्चिन इस पर जिरूरम डिसक्रिशन करेंगे इसका उत्तर लिखेंगे कि अधिकतर ज्यादातर विकाफ फील देशों में या संभोगा की भूक और आकाल से निवारण के लिए जितनी अनाच किय सकता बजार कीमितों के अधार पर किसान उससे कम उत्पादन करें बजार प्रणाली की इस विक्रतियों की संभावनाओं को देखते हुए ऐसा लगता है कि साइद इस प्रणाली से वंचित प्रेडाम नाप्राप्त हों कहने का मतलब यह है समान है जो बजार की कीमत है ठीक कि मतलब की उससे कम उत्पादन करें मतलब की जिससाफी कीमते हैं उस विश्का मेहंगी टीकि उसका इसका कम करें यह बता आये जा रहा है औरहां कि यह वह एक अपको सप्लेय कर रहा हूँ ठीक है तभी माली जे किसमें क्या महerगा हमार बड़ेगी तभी तो मतलब की ज् रहा है कि साइद इस प्रणालिफे वांचित प्रेडाम ना प्राप्त हो ठीक है वहीं बताया जा रहा है तो आप लोग पूरा का पूरा उत्तर है तैयार कर लेंगे काफी हिल्पूल कोश्चन साबित हो सकता एक्जाम के लिए ठीक है अफ्थानिय संसाधन के बारे में ठीक ह किसी एक छेत्र में प्राकर्थिक संसाधन होते हैं इसी तरह मानों उनका फैच्छनेंग अफ्तर मानवे अनुकुरिया हैं कौशल स्वास्त दरजा इत्याद मानवे संसाधनों में आते हैं तो मानों संसाधन का मतलब यही होता है कि जो मानों के ज़ीनिक जीवन में युझ होने वाली चीज़ें अप जो उसके मानों के लिए जो जरूरी है वो चीज़े ठीक है अफ्थानी संसाधन में अख को बताऑ दया कि आपका इश्गिल्फ आ जाएगा आ तिक सवात आजाएगा टीक है तैस्ट्रीक अंच्छय निए एज़ुकेशन भी आ जाएगा टीक है तो इत्याज जो मानौस संशाधन में आते हैं ठीक है जो कि मानो द्वारा यह पृस्टुत किये जाते है ठीक है बागी कुछ चीजे जो होती जो अस्थानीं होती है तो रहेगा जल भी इस्थानी तो रहेगा न चाहिए वन पसू ठीक अन्य जीव खनी इत्याद आते हैं ठीक यह सब प्रकार्तिक संसाधन होते हैं ठीक है बहुं मर्दा जल वन पसू ठीक है और यह आपके मानुवी संसाधन में आते हैं ठीक है क्योंकि मनुष्ट इनको ग्रहन करता है ठीक है यह मानुवी के अंदर डेवलप होती है खुद के अंदर ठीक है चलिए निश कोश्चन की मिरेडल मौडल क्या है यह तना महात्पूर्ण ने आप पढ़ भी सकते हैं बाकी आपके उपर है कोश्चन कभी कभी आ जाता है इसलिए मैंने फचा रख देते हैं इस वीडियो में ठीक अगला महत्पूर्ण के बिक्सित अर्थ विवस्थाओं के बारे बताइए तो ऐसी अर्थ विवस्था है जो आर्थिक रूप से संपन्न है मतलब कि एक फंपन है जि फ्तर छीक है उच्चतर फ्तर को प्रात किये रहती हैं बीषित अर्थ विवस्थाओं कहलाती है और अर्थिक ब्रध्य परच्छ suppliers vAll consistency website legend जाती है इन देशों में आर्थिक विकास के लिए अभि सुचक उंचा सकल घर उलूत पाद शुची प्रति बेक्ताई उंचा अद्दो की करन सबल और अन्रशनायों उन्नत रहन सहन के अफ्तर आश्या ग्रूप से बिद्दमान रहते हैं ठीक है तो इतना महात पूर्ण कि हमेशा नहीं आता कभी कजार आता तो आप पड़ भी सकते अग्नोर भी कर सकते मुर्दा फंफादन इसको जरूर फोकस करेंगे यह महात पूर्ण टॉप लेबर का क्वेश्चिन है कि मुर्दा मानों की बिदिन गत्विदियों जैसे कि किर्शी पसुपालन और बागवान बड़े पैमाने पर वन ठीक है नाफन और भूम के वानज्जी को प्योगों के मुर्दा के धांचे में अफ अंतुर्ण उत्पन कर दिया है क्योंकि मुर्दा के निर्माड उसकी नवीनी करन्य योगता और पुना आफ्थापना को काफी लंबा समय चाहिए इसलिए मुर् पान नहीं रहे और उसमें कुछ ठीक है एक तरह के अच्छी चीज का यूज नहीं कर रहे हैं तो भाई भूम तो बंजर हो ही जाएगी जैसे कि मालीज जे कि वहां पर आप ना तो कभी पानी वहां पर जा रहा है ठीक है ना तो वहां पर कभी आप लोग कुछ सब्जी प्रतब कि लोग उनको काटना प्रारम कर दें तीक है इससे भी बहुत बड़ी समस्या सामने आपको आए दिन देखने को मिल देंगे और आए दिन आपको और बढ़ती हुई देखने को भी लेंगे क्योंकि ये जो हूं आपका मतब्द की प्राकरतिक है और जो आपका जो जीवन है इनसान का वो कही न कहीं एक दूफेर से मिल नहीं खा पा रहे हैं तीक है लेकिन ऐसा हो रहा है। अपने देख रहा है अप सो देखते हैं कि पीड़्ों की अंध्धाद उन साथ में इतने ज्यादा खेतों में या फिर जो भी अस्थान जहां पर फफल उगाई जाती वहां पर इतने ज्यादा प्रोड़क्ट का इतने ज्यादा खाद का इतने ज्यादा दवाईयों का प्रयोग किया जाता है तो उसके वज़र क्या होती मिट्टी को नुक्सान ही होता जो कि भूमिको मुर्दा को पूरी तरह दोसित भी कर रही है ठीक है तो ये काफी helpful question है आएगा जरूर जल फाम फाधन मुर्दा फंसाधन ये टॉप लेबल का question जो कि आपको तयार करके करके जाना है ठीक है संतुलित छेत्रे विकास ये भी काफी helpful question है ठीक है फ्रेट मैंन का केंद्र ठीक परेदी मोडल ये इतना महात पूर नहीं कभी कदार आता तो आप इसे इग्नोर करते हैं लेंगे एक समानता इसको जरूर टॉप लेबल में स्थाची सामिल करेंगे क्योंकि ये कई बार repeated question है मानो विकास सूचकांग कि ये भी कभी कदार आने वाला question इसको इग्नोर कर सकते हैं विकास का आर्थियों पर ही बहाँ पार टॉप लेबल का question विकास से सम्मधित एक दो कुरूशन आपके पर इस हम जरूर देखने हैं गारंटी वाले question है ठीक है question answer आप लोगों के समस्मध दोनों प्रस्तुत कर दिया है मैं आपको हर बीडियों बता रहा हूं कि हमाया पास थोड़ा बहुत समय मिलता बाता है आप सभी को explain करने के लिए बाकी ज्यादा समय नहीं रहेता क्योंकि आप सभी गौशन तयार करना उत्तर तयार करना वो किर भी सभी चीजों को एक डोन करके आपके एक्जाम के इंसाफ पर आपके लिए question answer most important तयार करते हैं जो पिछले पालों में पूछे गए हैं और इस बार जो पूछे जाने के संभाव ना लेकिन हम अपना काम कर रहे हैं और कुछ हातर तो भाई अच्छे हैं वो तो क्योंकि हम तो इतने बड़े मोटीव इसनाल स्पीकर तो है नहीं ठीक है महसरी की तरह संदीप महसरी सर की तरह कि हम आपका जो ठीक है वो एकदम से चेंज कर देंगे ठीक है लेकिन जैसे भी आप लोग मस्त रहिए और तैयारी करिए बस विकास दुरू का सिद्धान चाह है ठीक है और अफ्थानिय छेत्र के महात्पॉर्ण है अफ्थानिय छेत्र से जुड़ा कोईश्चन परस जाएगा ठीक है नियोजन के अफ्तर ये तनमहात्पॉर्ण नहीं आप चाहें पढ़ भी सकते एग्णोर कर सकतें बेसक ठीक है ओके तो इस प्रकार आपकी परिच लेकिन जो टॉप लेबल के हैं जो कई बार रिपीटेड हैं और आपकी बार इस बार पर इच्छा में आने के चांप है जो उनको मैंने बता ही दिया कि इनको जोड़ तैयार करके जाएं उनको तैयार कर लिजीगा कोई आपको यूटूब पे या फिर कहीं पर आपको कोई आपको कोई नहीं बता रहा है और प्रवाइद करते हैं आप सभी को मालू में और प्राप्त करना तो टेलेक्राम वाटसब से जोईन हो जाएं वहां पर आपको मिल जाएगा मिलते हैं वीडियो में जेहिंद